बिना किसी खर्चे के घर पर बनाएँ आसान तरीके से इस महाशिवरात्रि में करारी aloo lachha namkeen. हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। यहाँ मैंने एक किलो आलू लिए हैं। ये नॉर्मल आलू हैं जो हम घर पर रोज़ खाते हैं और हमें आलूओं को इस तरह से छील लेना है। एक भी जगह छिलका नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमारे लच्छे ख़राब हो जाएंगे। तो आलूओं को छीलकर पानी में डालते जाएं तुरंत के तुरंत, जिससे आलू का कलर चेंज नहीं होगा। और यहाँ हमने एक थाली में पानी लिया है और ये है ग्रेटर। ये मोटे छेद वाला जो ग्रेटर है, इसी से हम आलूओं को ग्रेट करेंगे। और आलू को हमें इस तरह से लंबाई में रखना है, खड़ा नहीं रखना है आलू को। ये देखिए, इस तरह से अगर हम लंबाई में रखेंगे तो हमारे लच्छे लंबाई में लंबे बनेंगे। देखिए, इस तरह से हम आलू को ग्रेट करते जाएंगे। पानी में ही हमें ग्रेट करना है, जिससे कि लच्छों का कलर है जो चेंज ना हो, काला ना पड़े। ये देखिए, इस तरह से हम आलू ग्रेट करेंगे। ये देखिए कितने अच्छे लच्छे बन रहे हैं। इसी तरह से हम दूसरा आलू ये लेंगे और लंबाई में रखते हुए इसे भी ग्रेट करेंगे। इस तरह से हमें सारे लच्छे बना लेने हैं। आलू सभी को हमें ग्रेट कर लेना है। ये देखिए, एकदम परफेक्ट लच्छा बनकर तैयार हुआ है। सारे आलू हमने कद्दूकस कर लिए हैं। और ये देखिए पानी कितना कलर चेंज हो गया है। तो हम यहाँ दूसरे बड़े बर्तन में इन लच्छों को डाल देंगे, जिससे कि पानी इसका चेंज हो जाए और कलर ना ख़राब हो आलूओं का। ये देखिए हमारे लच्छे एकदम साफ बनेंगे। आप वीडियो स्किप ना करें, पूरा देखें, तभी आपके लच्छे अच्छे बनेंगे। अब हम इसको एक साइड कर देंगे और अब हम आलूओं को तीन से चार बार धोएंगे। ये देखिए हमने आलूओं को तीन से चार बार धो लिया है। अभी भी इसमें स्टार्च बाकी लग रहा है, पानी एकदम से साफ़ नहीं हुआ है, तो हम इसे अभी और धोएंगे। ये देखिए, और एक तरफ हम बर्तन में पानी लेकर गैस चूल्हे पर रख देंगे, जिससे कि ये गर्म हो जाए। और इसे भी हम धो लेते हैं। ये देखिए लच्छों को हमने दो बार और धोया है, पानी एकदम से साफ़ हो गया है, स्टार्च निकल चुका है।
और ये पानी भी गर्म हो गया है तो लच्छे अब हम इसमें अब हम डाल देंगे। सारे लच्छे हमें डाल देने हैं गर्म पानी में। और हम इसे यहाँ डेढ़ से दो मिनट के लिए छोड़ देंगे चलाकर। लच्छों को हमें चला देना है ऊपर नीचे करके, जिससे कि बराबर टेम्परेचर पर पहुँच जाएँ। ये देखिए, लच्छे हमें जब भी बनाने हों तो हमें रात में ग्रेट करके रख देते हैं, ऐसा ना करें। जिस तरह से हम चिप्स रखते हैं तैयार करके रात में छील करके बना करके, उस तरह से नहीं रखना है। डेढ़ से दो मिनट हो चुका है और ये देखिए इसमें बुलबुले बन रहे हैं। तो अब ये इनको हम निकाल लेंगे, क्योंकि हमें उबालना नहीं है लच्छों को, नहीं तो ये टूट जाएंगे। सिर्फ हमें ब्लांच करना है डेढ़ से दो मिनट के लिए। ये देखिए किसी स्ट्रेनर में इसे निकाल लें जिससे कि इसका पानी निकल जाए। और यहाँ मैंने कॉटन के कपड़े पर इन लच्छों को फैला दिया है, जिससे कि इसमें जो पानी है वो बिल्कुल सोख हो जाए। यहाँ धूप आ गई है तो मैंने यहाँ छः से सात मिनट के लिए इन लच्छों को छोड़ दिया है। ये देखिए इनका पानी सोख हो चुका है। आप इसे पंखे में अगर फैलाते हैं पंखे की हवे में तो आठ से दस मिनट के लिए छोड़ दें, पानी बिल्कुल नहीं रहेगा। ये देखिए इसमें पानी नहीं है बिल्कुल भी। धूप में हमने रखा था इसको छः से सात मिनट के लिए। मीडियम हाई फ्लेम पर ऑयल गर्म हो चुका है और इन लच्छों को हम ऑयल में डाल देंगे। शुरू में ये झाग आएगा और ये धीरे धीरे अपने आप शांत हो जाएगा ये झाग, और जिससे कि आपको पता चलेगा कि हमारे लच्छे सिक रहे हैं। और गैस का फ्लेम हमें हाई मीडियम फ्लेम पर रखना है, लो फ्लेम नहीं रखें, नहीं तो आपके लच्छों में ये ऑयल भर जाएगा। ये देखिए लच्छों से बबल जो थे बिल्कुल गायब हो चुके हैं और इस तरह से हमने लच्छों को सेंक लेना है। अगर आप इन्हें गोल्डन कलर देना चाहते हैं तो इस तरह से सेंक लें। और ये देखिए लच्छों को निकाल लेंगे और किसी टिश्यू पेपर निकालते जाएंगे जिससे कि इसका एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो निकल जाए। ये देखिए सारे लच्छे हम निकाल लेंगे इस तरह से। इसी तरह से हमने दूसरा बैच भी इसमें डाल दिया है। ये देखिए बहुत ही आसान तरीका है और ये बहुत ही जल्दी सिक जाते हैं। ये देखिए, हमने दूसरा बैच भी निकाल लिया है और ये बहुत ही क्रिस्पी बन रहे हैं। ऐसा नहीं है कि ये सॉफ्ट हो, ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी हैं। और ये है मूंगफली के दाने, कच्चे मूंगफली, इनको भी हम चटकने तक सेंक लेंगे। ये देखिए चटक गई हैं मूंगफलियाँ और हम इनको अब निकाल लेंगे। और इसी तरह से हम इसमें काजू और ये बादाम डाल देंगे, इनको भी सेंक लेंगे। अगर आप मखाना खाना पसंद करते हैं तो मखाने भी सेंक कर डालिए। बड़ा वाला साबूदाना आता है उसको भी आप डाल सकते हैं। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है वो डालें। यहाँ ये मीठे नीम के पत्ते हैं, इनको भी हम सेंक लेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए प्लेट भरकर ये Laccha Namkeen तैयार है। लच्छा इनको सेंक लिया है, ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और इसी तरह से आप भी एक बार ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही क्रिस्पी करारे बनते हैं। आप इसे चाय के टाइम पर और जब भी आपका मन करे तब बनाएं। अब हम इसको आधा पार्ट निकालेंगे। अब हम बनाएंगे व्रत के लिए। तो यहाँ ये सेंधा नमक है, इसको मिक्स करेंगे लच्छों में, जिससे कि ये नमक सब में कोट हो जाए। और ये मूंगफली के दाने भी डाल देंगे इसमें। ये देखिए जो ड्राई फ्रूट हैं वो और नीम के पत्ते, मीठे नीम के पत्ते मिक्स कर देने हैं इसमें। ये देखिए, और ये हमारी व्रत वाली नमकीन बनकर तैयार हो गई है। अगर आप इसे चटपटा खाना चाहते हैं तो इसमें हरी मिर्च काट कर डालें। बहुत ही अच्छी नमकीन बनकर तैयार होती है। व्रत जब रहते हैं तब लगता है कि कुछ खाने को मिले चटपटा करारा, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बनाएं और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए घर के ही सामान से बनकर तैयार हो जाती है, हमें किसी भी खर्चे की ज़रूरत नहीं है। ये दूसरा भाग भी हम तैयार कर लेते हैं। यहाँ हमने चाट मसाला और जीरा पाउडर मिक्स कर देना है, इसमें अच्छे से कोट हो जाए। अगर आपके पास पुदीने का पाउडर है तो वो भी मिक्स कर सकते हैं। आप इसे किसी भी फ्लेवर में मिक्स बना सकते हैं इस नमकीन को। और ये मूंगफली ड्राई फ्रूट जो है वो भी डाल दें इसमें। ये देखिए अच्छे से इसे मिक्स करेंगे।
और इसे आप डब्बे में भरकर पंद्रह दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी इसमें नमी नहीं आएगी। और ये ऐसी तरह से बनी रहेगी नमकीन, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है। बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी को पसंद आती है। चाय के चाय के टाइम पर इसे सर्व करें, हल्का फुल्का स्नैक्स है। ये ऑल टाइम फेवरेट नमकीन है। व्रत में, त्यौहार पर, चाय के टाइम पर गेस्ट आए तब बनाएँ, जब भी आपका मन करे तब बनाएँ। ये देखिए, दोनों बाउल तैयार हो चुके हैं। बहुत ही अच्छी नमकीन बनकर तैयार होती है दोस्तों। ये देखिए, आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ। इस महाशिवरात्रि पर, नवरात्रि में जब भी आप व्रत रहें तब बनाएँ और जब भी आपका मन करे तब भी बनाएँ। तो दोस्तों, लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें।